सवेलो फ्रेंस वंस एगन वेक माइड चानल लेट्स लान इंगलिल्स फ्रेंस अाज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एलिजाबेथन पोईट्री फ्रेंस ऐलिजाबेथन पोईट्री को हम लोग सिक्ष्टिन संचूरी प्ट्री भी कहते हैं फ्रेंस एलिजाबेथन पोईट्री किसको कहेंगे फ्रेंस जो एलिजाबेथन जो आई थी इंग्लेंड में रानी बनी थी उस समय रानी के दोरन जो सासन किस्चम है जो लिखा गया पोयम लिखा गया पोईट्री को हम लोग एलिजाबेथन पोईट्री कहते हैं आपका प्रस्ट पूछा जाएगा,ही आपको पूछे दाएगा के ग्रोथ इन डवलाप्मेंट पूछा जाएगा, तो आपको इंसर यही प्रकार करना है तो देखेंगे फ्रेंश इसको आई हम लोग देखते हैं कि अलिजा बेथन जब शासन कर रहे थी इंगलेंड में उस समय जो लिखा गया पोइंटरी को हम लोग कहते हैं अलिजा बेथन बीटरी तो आई प्रेंश देखते हैं कि यहां पर तीने most famous writer हुआ करते थे जो अलिजा बैतन पॉयट्री का शुरुवात करते हैं पारम आरम करते हैं तो आए हम लोग देखते हैं लाइन बार लाइन प्रेंस अगर आपको प्रिंटेड नोट्स चाहिए आपको पूरी हैंड राइटिंग नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल में आप जूड सकते हो और य का हो स्टूडेंट्स या एमे का हो जो मास्टर कर रहे हैं या जो गेजूट कर रहे हैं उन लोगों का बहुत बहुत हैंप मिलेगा इस चैनल के थ्रो इसलिए जरूल आप लोग जोईन किजेगा और न्यू भी ऊरौनोंगे तो सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आपको स समय समय पर आपको help मिलता रहेगा तो आईए फ्रेंस ज्यादा हम लोग कुछ बात नहीं करते हैं आईए हम लोग देखते हैं कि Elizabethan poetry में किस-किस writer का सबसे ज्यादा important role निभाया है जो development करने में इंग्लिस poetry को development करने में और इसको initiate करने में शुरुवात करने में तो देखेंगे फ्रेंस यहां पर जो तीन लाइन छोड़े थे फ्रेंस इसमें जो है इसको introduction लिखना था इसलिए आप लोग PDF फाइल में आपको मिल जाएगा तो देखेंगे फ्रेंस त्री राइटर देखेंगे त्री इंग्लिस राइटर्स who all helped to initiate towards 1578 1778 कि वर एक new enthusiasm enthusiasm for the beauty of style अनिस style जो लिखने का यह सुन्दरता था उसमें एक नया enthusiasm था ठीक है फ्रेंस तो देखेंगे वह वाज क्यों कौन था राइटर तीन राइटर कौन कौन था तो एक था जोहन लिली और एक था सर फिलिप सीड़नी और एक था इंडमंड स्पेंसर इडमंड स्पेंसर का आपको इसका एज भी एज इसका भी अम लोग बहुत अच्छा से पढ़ना पढ़ता है ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट राइटर है इं तिनो में से एक जो है में इस वन कॉन्टुबूशन इस तिनो में से इन तिनो कहने हर तिनो जो है अपना वन कॉन्टुबूशन किया है अपने युगदान दिये हैं तुर्ट ता मेंकिंग ओफ इंगलिस पोईटरी English poetry को लिखने में लिखने की और बहुत ज़्यादा कंट्रिब्यूट किये है अपने योगदान दिये है Cup in the 16th century में So they not only sourd के अवल ये sourd ने sourd का मतलब होता है मतलब बोना करना में उसको seed को जैसे देते है शुरू करते है या उसको अधार रखते है इस तरीके से The seeds of new age एक नए age का seeds को बोई है मतलब English poetry में English poetry को डवलप किया है In English poetry में In the poetic drama जो poetry drama जिसे में drama लिखा जाता था उसे में poetic form में लिखा जाता था But also के वल यही नहीं Witness the full flooring of it और इसका जो है पूरी तरीके से जिसको हम लोग फूलना जिसको हम लोग फ्लावर और फूल देना उसको witnessed भी था ठीक है friends देखिए यहां आगे पढ़ेंगे First and foremost First and foremost का मतलब होता है यही आपको unique दिखाएगा एक्जाम में अगर लिखो कि इस तरीके से फ्रेजल वर्ड को तो आपको यही unique दिखाएगा कि आप बीए का student हो या 10 class 11 class, 12 class के हो इससे आपको या master कर रहे हैं उसका तो आपको यह दिखाता है BA student का इस प्रकार या MA master degree जो कर रहे हैं उन सबी का यह वर्ड जो है यूज करते हैं जिसे आपको कोसिन जो कोसिन का जो answer चेक होगा न फ्रेंस इससे आपका जो unique बनेगा जोहन लिली दिखेंगे फ्रेंस पहले जोहन लिली जोहन लिली का अगर death देखेंगे मतलब बर्थ and death देखेंगे तो देखेंगे 1564 में 1554 में जोहन इसका बर्थ हुआ था और 1606 में इसका डेथ हुआ था तो वाज वन अब फास्ट आप देम उन तीनों में से कहा जाता है कि उन तीनों में से एक पहला जो यह था सो वह साव्द जैसे इसावद दाइगे था था ठीड फुक थासलि उसका अ किष पर अं आटिस्ट स्टाहillió अं आचिस्टिक श्टाह buck an अरतिस्टिक स्टाहँ भू दीजाएँ जो मुख्यर था व उस तो से कहने को था एट थींग एख भूत अच्छा इस प्रकासे, so this curious way of writing mannered और affected जो परभाइद करने वाला जो राइटिंग था उसका, and set the fashion at the court has also through the literature, यहां बोल सकते हैं, कम हो सकता है, come through the literature, so some of his miser works, देखेंगे कुछ सी इसका माईजट वाक्स, जोहन लिली का, जो माईजट वाक्स क्या है, तो देखेंगे फ्रेंस माईजट वाक्स में, एना टोनी ओफ वीट, यह जो है, बहुत अच्छा यह जो वाक्त है इसका, एक है, यु फ्यूज बोल सकते है, यु फ्यूज ठीक है, and his England, एक राइट, एक जो वर्क है, यह यु फ्यूज ठीक है, यु फ्यूज या, यु फ्यूज, and his England, ADC, और नेक्स्ट है, Sir Philip Sydney, ठीक है, इसका अगर डेथ, इसको बर्थ और डेथ देखेंगे, तो देख सकते हैं, 1554 औ काटियर, and his, sorry, is equally for his, his personality, and his writings, उसका प्रस्नलीटी, और उसकी राइटिंग पे, जो इक्वाली है, ठीक है, उसका जैसा प्रस्नलीटी है, ऐसा उसका भी राइटिंग भी है, so his famous वर्क तेखेंगे, का आर्केडिया है, ठीक है, फ्यूज इसका फेमस का वर्क है, आर्केडि ठीक है, which was, so which was written, जो लिखा गया है, about 1580, to please her sister, अपने sister को सुख करने के लिए, सुखत देने के लिए, ये उसके बारे में जो लिखा गया है, so next है, इसका counters, ठीक है, the counters of pain broke, ठीक है, ठीक है, this poetic work manifests, ठीक है, many fists, Sydney's one thoughts on morality and politics and on life, इसके जो जो है counters, the counters of pain broke में, जो वर्नन की आगया हो है, मुलारीटी पर, politics पर, और लाइप पर, so we find that, humor is mixed with a tragedy in it, जिसमें, इसमें humor भी है, ठीक है, friends, जो laughter पैदा करना है, tragedy भी है, उसमें mixed tragedy भी है, दुखत भी, सुकत भी, हाशी भी आएगा, थोड़ा दुख भी आएगा, so not only his metaphor, metaphor आप लोग जानते है, ठीक है, metaphor नहीं जानते है, जो इसको हम literary device इसको बोलते है, ठीक है, figure of speech, is abrupt, जिसको metaphor is abrupt, abrupt में जल्दी, but Sydney also shows a sense of line and color of effects of light and shade, ठीक है, next है, देखिए, friends, आगे दिखेंगे, देखिए, यह सब unique है, आप लोग ऐसे लिखेंगे एग्जाम में, तो आपका जो है marks कभी, सबसे highest marks आएगा, ठीक है, जो भी है average, जो दिया जाता है, अच्छा है, देखिए, यह सब है, देखिए, So, it is worthy, ठीक है, worthy भी पोलते है, worthy, ठीक है, worthy, ठीक है, worthy, ठीक है, worthy of mention here, जो यहां mention क्या गया है, so, these things were a noun, जो a noun है, to until the first half of 16th century, संचुरी तक इस सारे चीज जो है अनावन सौम अपीज इस मेजर वर्क्स आर देखे इस ट्रोफिल ठीक है इसका वर्क है इस ट्रोफिल एंड इस्टेला ठीक है अपलोजी फॉर पोईट्री इसका लिखा कम गया था तो 1580 में एकसे राय्टर हैं यृण ठीखा इन्डमन एस स्पेंसर को आप इंगली सॉन्स ज इस को अपता प्लाइन को पेंटियों या किसी में ये सब्सक्राइबуем को स्ब्सका कत चाहरे हैं धुक्षा इनавно आफिक जयाएं रुबूहेंट्री को को आनि सभी इसको जो है इमिटेट भी किये हैं देखा जाए तो देखें इसका वर्थ है 1552 तो इसका डेथ हुआ 1599 वाज देखें वाज दा फर्स्ट एलिजाबेथन प्वाइट तु रिविल पहला प्वाइट हुआ करता था रिविल दो प्वाइटिक ब्यूटी ऑफ इस जेनरेशन उसका अपने जेनरेशन में जो भी प्वाइटिक सुन्दरता व्यूटी जो था वो रिविल किया है परदर्सित किया है उसको दिखाए हैं इसलिए हम लोग कहा जाता है कि कि दाइट के स्पेंसर वाज दा फास्ट मास्टर ऑफ इंग्लिश भार्स इंग्लिश भार्स का यह मास्टर कहा जाता है ठीक है इस बेस्ट इस फैथ और उसका जो फैथ है वाधार किसे अधारित है तो देखेंगे फार्मल पॉइट्स जो पहले का पॉइट्स हुआ करते थे अफ इंग्लिएंड में उस समय का जो पॉइट्स पर इसका विश्वास आधारित है यह विश्वास करते थे ठीक है नेक्स्ट है इसमें देखें उसके बाद ही मतलब कौन ओही लुकड जो है इडमोन एंड स्पेंसर ही लुकड ऑप टू जो फ्री चासर तो जो फ्री चासर आप लोग को सुरू सही जानते हैं कि इंग्लिश राइट जो इंग्लिश लांग्विज का जो फादर कहलाते हैं तो यह जो फ्री चासर है तो इसका जो जितने वक्स था प्वाइट पॉयम था इसको देखे हैं या इसका काम को जहां देखें इसी देखकर उन्होंने उसी के मोडल में यह रच्चे हैं या बोल सकते हैं लिखें इस इसमी के लगवाइड्य इसके लिए यह टेंड़ साम ह्याईडिकल वर्कस ता डिखें सफपोलिटिकल वक्स सेफोर्केंडर्स कलेंडर्स कलेंडर्स- कलेंडर्स मधर हुबर्ट टेल यह जो फ्री चासर का जो है वर्क है देखिए यह वाइल आप यहां होगे वाइल सो वाइल डिस्कसिंग जबकी यहां डिस्कसिंग कर रहे है ऐलिजाव एथन प्वाइट्री को डिस्कस कर रहे हैं So, one can, कोई भी एक जो कह सकता, hardly resist कर सकता है, जो temptation of recalling the two prominent poets of period, who are true Elizabethan poets, ठीक है, जो आप जो है, इसमें prominent poet, जो famous poet है, वो Samuel Daniel और एक Michael Drayton, ठीक है friends, यह याद रिखिएगा, इस प्रकास से आप जो है, भूलिएगा नहीं, आप writer का जरूर मेंशन केजिएगा, अपने exam लिखने, ठीक है, एंसर लिखने के समय, दाओ, the Elizabethan is, was an age of tumult, जिसको tumult भी बोल सकते हैं, on the account of far reading impact of renaissance, renaissance पे प्रभाववित होता है, और reformation, so we find that, हम लोग अगर पाते हैं, बोथ में, जैसे Samuel Daniel, जो Daniel है, Samuel Daniel और Michael Raton में देखते हैं, तो were wise मिलता है, ठीक है, बाद में से बुद्धिमान और काम, काम का मतलब सांथ, wise सांथ है, so they were well, well linguaged, बहुत अच्छा से इन लोग linguaged जानते हैं, और writers हैं, बहुत अच्छा writers हैं, so never, देखेंगे, so never harsh or bitter and always full of good sense, हम ऐसा इसका good sense देखेंगे भरा हुआ है, so it is worthy of mention here, जो यहाँ बहुत किमती mention किये हैं, ठीक है, mention है, so that among the cheap works of Daniels, Daniels का है, जो the civil wars, sonnets, ठीक है, और writers का देखेंगे, adios mirror, यह जो published हुआ था, यह भी death याद रखेगा, and the shepherds garland, 1593, इस प्रकास से, आगे आएए देखते हैं, इसका best lyric के बाद करें, जैसे देखें, यहाँ, मतलब best lyric में देखेंगे, lyrics of create, however we are written, जहां कि वो लिखा, जैसे यहाँ लिखा गया है, जैसे यहाँ लिखा गया है, तो बेंजन सन, थोमस, डिकर, दिमोंट, फ्लेचर, but the lyrics of William Shakespeare, are the most original, and richest in impressions of nature, we can say, we can consider, हम लोग मान सकते हैं, flowing lines from Shakespeare's song, देखें, Shakespeare का कुछ song है, यहाँ पर आपको पढ़ने को मिलता है, और देखने को मिलता है, कि Shakespeare का जो song यहाँ पर आपको इसको जरूल याद किजिएगा, आप लोग जरूल इसको याद किजिएगा, जैसे आप लोग याद किजिएगा, क्या याद किजिएगा, जो यह लिखा है, Oh Mr. Smyre, where are you roaming, ठीक है, what is love, and it's, जिसको हम लोग बलते हैं, तो it's not here after, so present myth, ठीक है, myth has present laughter, इसको जरूल इसको quotation में लिखियेगा, देखे, sonnets, it seems to us, where rarely intense, देखे, intense, in the age of, Queen Elizabeth, जैसे Queen Elizabeth, तो आगे यहाँ देखेंगे, टोड़ा से एक सेकेंड, ठीक है, तो आगे देखेंगे यहाँ पर, the glory of the English sonnet, however rest, मतलब ठीका, with Sydney, Spencer, and Shakespeare, इन बहुत, जो है, कहेंग से, great writer हुआ करते थे, they used to describe, जो used किया जाता था, वर्नन करने में, their one intimate sentiments, intimate means, thunnist sentiments, जो सनवेदन है, उसको वर्नन करते थे आपना, so if they give the impression of sincerity, sincerity को वर्नन करते थे, so it is mainly केवल है, जो यह केवल है, because, so they are sincere, इन लोग बहुत सिंसियर रहते थे, so they, the sonnets of Sydney, Sydney का sonnets देखेंगे, and Spencer का देखेंगे, is mentioned above, above the content, जो above में mentioned किया गया, जो content है, जो content है, जो उसमें है, so temporary allegory, allegory का मितलब होता है, आप समय सकते हैं, pastoral romance, allegory और pastoral romance, जो, जो, ठीक है, जो country arts होते हैं, गाउन से लिया गया, romance, वो सब, allegory है, so but, यहां देखेंगे, but we, next इसको थोड़ा से आगी कर लेते हैं, okay, so, we, we find that the sonnets of William Shakespeare, देखेंगे, रिमाइन, ठीक है, William Shakespeare का जो sonnet है, वो रिमाइन करता है, in the cascade which enclose the rarest pairs of Elizabethan poetry, in the sonnets, one finds Shakespeare sings, देखेंगे, सक्स्पियर जो है, सक्स्पियर सिंग्स गाते है, his devotion, ठीक है, devotion to a young, young noble, whose beauty celebrates, or the expresses, the, expresses the fear of his love, ठीक है, fear of, चुक, fear of his love, for a marriage, omen, dark, देखेंगे, कि हम लोग sonnet पढ़ेंगे, जो 100, जो है, sonnet कितना लेकिना, 154, तो इसमें, चार, तिन काटिग्री में है, एक, फियर, जो, फियर, मितलब, में के बार है, और एक, डार्क, लेडी के बार है, तो वही बोल रहा है, जो, married, omen, dark है, उसके, उसका, हेयर, जो है, and, change, who, betrays, betrays, ठीक है, betrays, her, his, यहाँ पर, ओके, so, betrays him, ठीक है, जहीम है, betrays him, his friend, इस प्रकार से, so, we can consider the flowing lines of his sonnet, उसका sonnet से, कुछ, जो, लाइन है, आपको, exam में, जो है, जरूल, इसको, describe किजिएगा, ताकि, आपका, जो, answer, बहुत suitable, बहुत अच्छा होगा, जिसे, एक, दूसरे से, योनिक और बेटर रहागा, जो, sign करेंगे, जो, check करेंगे, कोपी, उसको, आपको, देख को, जरूल देंगे, दूचार नमबर जादा, So, when I consider the everything that grows, जब मैं, हर चीजों को मानते हैं, कि, ग्रो करता है, So, hold in the perfection, और उस perfection को पकड़ते हैं, जो भी ग्रो करता है, उसका, जो perfection होता है, उसको भी पकड़ते हैं, So, means, उसका attraction आता है, एंदे, a title moment, sorry, a little moment होगा, टाइटल हो, okay, देख लिजेगा थोड़ा सा इसको, So, a title, ठीक है, title moment, So, यह जो हूब भू लिखना है, ठीक है, आपको अलगने लिखना है, That, this huge stage present on the death, Not, ठीक है, not, That, that way, यहां dash, dash कर दिजेगा, और यहां आगे लिखेगा, लास सोड़ो, लास सोड़ो, लास सोड़ो, लेंज, और, वर्ड्स, एंड, वर्ड्स, एक्स्प्रेज, The manner of mind, pity, wanting, pain, इस प्रकार से आपको यहां जो है, यह कोटेशन, जरू लिखेगा, कोटेशन का मतलब क्या हुआ, कि विलियम सक्स्पियर का जो है, सोनेट से लिखा गया, लिया गया, जो लाइन है, यह सोनेट का है, ठीक है, तो आई हम लोग आगे देखते हैं, जो वी डिसकोबर, देखो, वी डिसकोबर, हाव दा डीफ पैथोस, पैथोस का मतलब गहरा, तू किया, गहरा, यह समझो, उदास, तो दीज सोनेट, देखो, दीज सोनेट, यहां दीज सोनेट है, इस बुलेवड बाइदा, डेयर ब्यूटी ओफ इस टाइल, जो ब्यूटी ओफ इस टाइल एंड, इमैजरी, इमैजरी जो यूज किया गया है, बाइद परुफेक्षन अप लाइंस होज, जो लाइंस का जो परुफेक्षन है, जो आपको देखने को मिलता है, जो होज सबस्टल, ठीक है, सबल, इसको बलते हैं सबल मिलोडी, सबल मिलोडी हाज ने बीन सबस्ट, ने सरपस्ट ने, जो है, सरपस्ट कभी ने करता है, वर्थी अभ मेंसांड एं इन इस सकान का फ्ल बलोु का मतलब्ट का फुलना। यहां फल फुल देना इस तरीकी से मतलब जो प्वाइटरी का डेवलप विकास होना अब लोंगर यहां देखेंगे लोंगर लोंगर पोएम्स ठीक है लोंगर पोएम्स त्री मेर्केबल इस आर देखें क्या है क्रिस्टोफर का देखेंगे Christopher Marlowe's देखेंगो समय William Shakespeare जूगा करते थे 16th century में तो Christopher Marlowe भी great dramatist थे यहाँ देखेंगे so hero and leaders William Shakespeare का था Venus and Andronica ठीक है Adonis Venus and Adonis यह रहा Next friends, last यहाँ पे conclusion आपको पूरे आपको एक जरासाने अलग से आपको कुछ करना, आपको पूरा आपको यहाँ मिल जाएगा so last में करेंगे, आप यहाँ सम भी लिखना है, पूरे लिखने के बाद आपको include करना है, सम अप करके तो देखें, to sum of the Elizabethan poetry which made its mark, वह जो बहुत अच्छा माक्स दिया है, लार्जली on the strength of political works and contribute, political works and contributed by Johann Lilly, Edmund Spencer, Philip Sidney and Shakespeare was further enriched, यह लोग ओर रिखन किया by the composers of longer poems, लंब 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 लिखते थे, देखेंगे, विल्लियम सक्स प्याती को जोफरी चासर का देखेंगे contemporary tales कितना लंबा है like Merlo and Southwell those of Sorter lyrics like Daniel and Dryton, इन लोगों ने छोटे-छोटे poem भी लिखे हैं तो इस प्रकार से आप लोग देखें यहाँ पे, समझ जाएए कि आपका जो है marks में कभी कमने, अगर 20 marks के लिख होता है, तो आप इस परिकार लिखेंगे, तो आपका जो है, आपका 60 plus, 16 plus आजाएगा आपका 16, 17, और 2-3 marks कट सकता है 2-3 marks, 3 marks, आपका अच्छा marks उठाने के लिए इस चानल को subscribe कर लिजएगा, आपका सारा नोट से मिल जाएगा, आपका ज्यादा कस्ट करने का जोरत नहीं है, हम आप लोगों के लिए कस्ट करते हैं, आप लोग सिर्फ आपको like करें subscribe करें, चैनल को ठीक है, कर लिए और आगे बढ़ाते रहें, thank you फिर मिलते हैं एक नए सेशन के साथ में, okay भाई